आदरणे दर्शक बेन नमस्कार यो दुनिया मा अनौठा रा आश्चरी लागदा कुरा हरू देरे छन। कि तपाईले कईले सुन्नू आ देखनू भायगो छा मांचे मर्दा दुम्दाम खुशी आली मनावने अनौठ परमपरा। अज रोचक र अचम्म लागदा कुरा एक मैना मैं दुई पटक सुद केरी। अनि गल्स होस्टेल का गुप्पे कुरा हरू आजकु वीडियो मा समाबेश गरेगा छू। यो वीडियो लाई अन्तिम सम्मा हेरे रा लाइक, कमेंट, सेर गर्न न बुलना अला। तपाई अईले हेर्दे हुनुँँच चेन्जान टीवी। एधी तबाई हामरो चैनल मा नया हुनुँँच भने सुचना, मनरंजन र रोचक जानकारेक लागी हामरो चैनल लाई सस्क्राइब गरना न बुलने वला। जिन्दगी कैले काहीं किस मतले पनी चलने गर्चा, किना कि दिमागले चलने भाये हर बुद्धिमानी मानचे अरू आजा राजा होने थे। यो मत्त पूर्णा भनाई लाई आत्मा साप गर्दे हामें विशेबस्त तरप अगाडी बढ़ दे चान। मानचे जन्मीदा आफंत अरू खुशी होन्चन, भने मर्दा स्वक मनाऊचन। आफंत वा साथिबाई अथवा अपरिचित नई किना नवस, कोई मानिस मर्य भने को सुन्दाईमा नमीठो लाग्चन। तर यो दुनिया में एस्ता क्याई समुदाई पनी छन्, जसले मानिस मर्दा स्वक मनाऊण। को साथो दुम्दाम खुशी आली मनाऊचन। संसार को चिडिया खाना भनेने अफरिका माँ देश माई पाइन चा आखिर एस्ते एस्ते आच्छर आश्चरी लागने परमपर हारू। घाना देश मा बसने एक आधिबाशी समुदाई का मानिस अरूले आफंत मर्दा खुशी मनाऊण नाजगान गर्ने गर्छन। घानी एन भनेने ती आधिबाशी समुदाई हरू के इमानिस मर्दा उसको अंतीम संस्कार का बेला बियेम जन्तिली रमाईलो गर्य जस्ते गरी नाजगान रमाईलो गर्छन। मानिस अरूल मर्दा खुशी मनाऊने यो परमपरा उक्त समुदाई मा सदियों देखी चली आयको हो। आपनो परिवार को कुने सदस्य को मिर्दु भाय पची हमरो पित्रीकार्य गरी स्वकपूर्वक पित्री परसाथ बितरन गर्य जस्ते तिया मलामी पाटी दिने चलन छा। उक्ता भोज मा राम्रो राम्रो कपड़ा पईरने तथा निक्के नाजगान गरिनु का साथे मीठा मीठा परिकार बनायरा पाउन हरुलाई ख्वाएंचे। ये भोज का दाउरान परिवार का सदस्य हरुले मृत बेक्तिको तस्बीर भयको टीशर्ट लगाँचन। पाउन हरुले समेत नाना थरीका ब्रस्त आभूशन लगाएर मृत्व भोज मा आई खाई खुशियाली मनावचन। एक मैना मैं दुई पटक सुदकेरी। पक्रितिको चमतकार का अगाडी बिग्यान फेल खांच। हालाई बंगलादेश मैं एक जान मैला ले यो कुरालाई पुष्टी गरिदिये गीछिन। ये कीरतिमानी मैलाको नाम अरिफा सुल्टानों उनको मेर बिस बर्सको चा। आरिफाले नर्मल डेली वरी बाट पईलो बच्च जन्माईन। छोरा जन्माईर अस्पताल बाटा घर फर्कियेको छब्वीशों दिन मां उनको पेट अचानक दुख न थाले। तेस पची उनलाई चेक जांच का लागी अस्पताल लगियो। जब डाक्टर हरुले उनको प पेट मां ठप दुई ओटा बच्चा थे। उनको ततकाले सल्ले किर्या गरी गर्वामा रायका जुमलेहा बच्चा बाईर निकालियो। पेट मां तीन ओटा बच्चा हमुदा हो दै पनी डाक्टर हरुले किना शुरुमें पत्त लगायानान। भन्य प्रस्ण उठनू सभ अबिके हो। डाक्टर हरुका अनसार उनको शरीर मां दुई ओटा गर्वासाय चन। पहिलो बच्चा र पच्चिल्लो पटक जन्मेह का जुमलेहा बच्चा छुट्टा छुट्टे गर्वासाय मां रायका थिये। समचार अनसार आरिफा रा उनका तीन ओटे बच्चा प गौल्स होस्टेल भास्ता में एक अलग दुनिया हो। केटी होरुको लागी। जा फरक फरक ठाउबाटा आयका केटी हरु एक साथ रहन चन। कोठा शेर गर्चन, बाथ्रूम शेर गर्चन, कपडा शेर गर्चन रा एक अरका का भावना तथा इच्छे हरु पनी शेर गर तरकाई गुमना जाना का लागी वही न, आपने फोटो खिसना का लागी। नमर दुए, पूरे रात भर जागार आयर फिलिम एर ने गर्चन, नमर तिन, पूरे रात भर जागार आयर एक अरका भीज, लव, अफियर, लव, लवलाइफ, विभा, सुहागरात, साउता तथ प्रेम्र धोका का बारेमा अंतर रंग कुराकानी गर्चन, नमर चार, स्वसल साइट मा कुनाई नया केटा संग चिन जानी वा कुराकानी औनी आपना साथी और संग सोधी उसले गरेगा प्रश्णका जवाफ कजने गर्चन, नमर पाच, आपनी साथी को बॉइफ्रेंड अंजान केटी बने रा फोन गरने रावस को रेस्पून्स भूजने गर्छन। नमर 6. देरे दिन सम्मा केबल चाव चाव वा ड्राइफूर्स खाया रा दिन बितावने गर्छन। नमर 7. साथियरो का लुगा लगा लगा रा गुम्न तथा पाटी मा जाने गर्छन। क्यांटीन को खाना नरामर भयको बन्दै कच-कच गर्न। रा आफू मा पोई साथ जम्मा गरे रा बाईरा बाटा खाने कुरा मगा रा खाने गर्छन। सबैसांगा पोई साथ जम्मा गरे रा कुने साथिको सप्राइज बर्ते पाटी गर्ने। जस्तो पाय उस्ते कपड़ा लगाऊनू किना कि त्यां केबल केटी हुर मात्री होंचन रालाज को फ्याक्टर कम होंचन तेसलिपने उन्य अरू इस्तो गर्ने गर्छनू दर्शक भीन हजर अरले थापाई हालनू भो गल्स वस्टेल का दस गोप्य कुरा आरू यो वीडियो तपाय हरू लाइक कस्त लागे हो कमेंट करना न बोलने वाला धन्य बाद स्थाहब मेल करना फ्रेंयों मुप लाइक कर बेंट मेल ही न आर away होे होução आर कि कोस्टर दो खोल수가 D- gelsbor में उन्य तोर भी अर बाद रवार् लावाई ऑजर door प्यद्रा अरका कर दोगल रभासा है है हाह Nee है मैंग मुपping सह एक झाली हो जोक मैं भाया है प्रोफ़ दोता है झाल झाल